हे गाइस कैसे हो मेरा नाम है जाबीर और ये है मेरे पास Samsung Galaxy A53 5G Phone और इस Phone में हमें मिल जाता है Super AMOLED डिस्पले और साथ हमें मिल जाता है In-Display Fingerprint Sensor तो आज के इस वीडियो मैं आपको बताने वालाओ Samsung Galaxy A53 5G Phone में In-Display Fingerprint Sensor को कैसे लगाएं और उसको setup कैसे करें तो सारा कुछ डिटेल ने बताने वालाओं तो वीडियो को पूरा देखें और चाहें मैंने तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें तो In-Display Fingerprint Sensor को लगाने के लिए सबसे पहले आपको अपना Phone को Unlock करने के बाद आपको Setting को Open करने के बाद थोड़ा सा नीचे एस्त work करना है और यहां पर में option मिल जाता है Lock а Screen तो इसमें आपको Click करने वाद कुछ ऐसे एंटर पर हमें मिल जाता है और फिर्श्ट में option मिल जाता है में Lock a Screen Type तो इसमें आपको Click करने वाद आपने Family लोग लगा रहेगा तो यहां पर आपको कर देना है किल करने वाद यहां पर बहुत सवरा option मिल जाता है लोक लगाने का pattern lock pin lock passport तो जो भी lock आप लगाना चाहते हैं यहां से आप लगा सकते हैं normal lock और अगर आप in display fingerprint lock लगाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको back आ जाना है उसके बाद थोड़ा सा नीचे scroll करना है और यहीं पर हमें option मिल जाता है fingerprint का तो fingerprint lock लगाने के लिए आपको fingerprint वाले option में click कर देना है click करने वाद आपने जो भी screen lock लगाया है अपने phone में उसको यहां पर एक finger को add करके दिखाने वाला हूं और इस phone में total तीन फिंगर एड होता है total तीन फिंगर में आप लोग लगा सकते हैं तो यहां पर आप देखते हैं finger को add करने के लिए add finger पे click करना है उसके बाद यहां पर आपको नीचे लिखाव मिल जाता है register तो इसमें आपको click करने बाद यहां पर अपने finger को पर बार प्रेस करना है जो यहां पर आप देखते हैं जैसा मैं कर रहा हूं वैसे आपको करना है और इसको पूरा 100% तक कर देना है तो यहां पर मैं 100% कर दिया हूं और उसके बाद आपको यहां पर done का option मिलेगा done पर click कर देना है उसके बाद आपका finger यहां पर add हो जाएगा और आप अपने finger से अपने phone को unlock कर सकते हैं इंडिस वाले finger print sensor को यूज करके और फ्रेंड्स आप अपने phone में और भ आपको किसी एक को सबसे पहले remove करना होगा और यहां पर आप नया finger add कर सकते हैं जैसे यहां पर मैंने आपको करके दिखाया है तो ऐसे ही आप अपने phone में setup कर सकते हैं इंडिस वाले finger print sensor को और यहां पर यूज कर सकते हैं जैसा यहां पर देख सकते हैं काफी amazing look निकल के आत आपने phone में finger को add कैसे करें और उसको use कैसे करें और उसमें आप नया finger कैसे add करें और फ्रेंस यह वीडियो आपको कैसा लगा अच्छा लगा तो वीडियो को like करें share करें और चैनल में नहीं तो चैनल को subscribe कर दें और bell icon को press कर दें ताकि ऐसे ही latest video की notification सबसे पहले आपके सबसे है